मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी वर्कशीट नंबर थर्टी सेवन आई है, इसे अच्छे से लेबल कीजिए। पठन अभियान में आज आपकी हिंदी की वर्कशीट है, लिख लीजिए। डेट डालिए, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिखिए, क्लास लिखिए बेटा, क्योंकि ये हिंदी की वर्कशीट है तो सिक्स सेवन्थ एट तीनों क्लास के स्टूडेंट्स इसको ही करेंगे। तो चलिए इसको पढ़ना शुरू करते हैं। पुस्तकालय पुस्तकालय कहते हैं बेटा लाइब्रेरी को, है ना, यानी कि वो जगह जहाँ पे पुस्तकें रखी जाएं। हमारा युग ज्ञान का युग है, यानी कि जो हमारा युग है ये कौन सा है? ज्ञान का युग है। पुस्तकालय से ज्ञान वृद्धि में जो सहायता मिलती है वह और कहीं से संभव नहीं है। यानी कि हमें लाइब्रेरी ही एक ऐसी जगह है जो हमारी ज्ञान में वृद्धि करती है, हमारे नॉलेज को इन्हेंस करती है, बढ़ाती है, है ना। उसका रीज़न ये है क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी किताबें होती हैं और किताबें आज कल परसों और सौ साल पुरानी बातों को भी अपने अंदर रखती हैं। ठीक है, आगे लिखा है क्योंकि पुस्तकालय ज्ञान का खजाना होते हैं, है ना, वहाँ पे ज्ञान की भरमार होती है, उससे ज़्यादा ज्ञान कहीं और हो ही नहीं सकता। भारत में पुस्तकालयों की परंपरा प्राचीन से ही रही है, यानी कि पुराने ज़माने से ही पुस्तकालयों की परंपरा रही है। ऐसा नहीं है कि लाइब्रेरी अभी नया सिस्टम शुरू हुआ है लाइब्रेरी का, ये प्राचीन ज़माने से है, यानी एशियन पीरियड से है। नालंदा, तक्षशिला के पुस्तकालय विश्व भर में प्रसिद्ध हैं। ठीक है, तो नालंदा और तक्षशिला दो जगहें हैं, वहाँ के जो आपके पुस्तकालय हैं वो बहुत फेमस है। ये चीज़ आपने हिस्ट्री में भी पढ़ी होगी। ठीक है, छपाई की कला के साथ ही भारत में पुस्तकालयों की लोकप्रियता बढ़ती चली गई। जैसे ही छपाई का काम शुरू हुआ, उससे पहले हाथ से लिखी जा रही थी तो बहुत मुश्किल होता था कि मतलब किसी भी बुक का एक या दो एडिशन ही मिल पाते थे, उससे ज़्यादा नहीं हो पाते थे, है ना। लेकिन जब से छपाई का काम शुरू हुआ उसके बाद से पुस्तकालय की लोकप्रियता और ज़्यादा बढ़ती चली गई। दिल्ली में दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी की सैकड़ों शाखाएं हैं। इसके अलावा दिल्ली में एक नेशनल लाइब्रेरी भी है। ठीक है, दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी तो ऐसी लाइब्रेरी है बेटा, वहाँ पे आपको विश्व की सारी बुक्स अवेलेबल हैं। कोई भी विषय में, कोई भी भाषा में वहाँ पे आप बुक्स ले सकते हो। वो बहुत बड़ी लाइब्रेरी है, है ना, और उसकी अलग अलग शाखाएं भी हैं। इसके अलावा एक नेशनल लाइब्रेरी भी है। पुस्तक मनुष्य के मित्र होती हैं, यानी बिल्कुल ठीक बात है, पुस्तकें जो हैं वो इंसान की सबसे अच्छी दोस्त होती हैं, जो कभी हमें उदास नहीं होने देती हैं और हमेशा हमारे ज्ञान में वृद्धि ही करती हैं। एक और जहाँ वे हमारा मनोरंजन करती हैं वहीं वे हमारा ज्ञान भी बढ़ाती हैं। बिल्कुल ठीक बात है। कॉमेडी की बुक्स भी होती हैं जिसमें आपको कॉमिक्स वगैरह, है ना? आपको मनोरंजन भी करती हैं, हँसी मज़ाक भी होता है और आपका ज्ञान भी बढ़ता है। हमें सभ्यता की जानकारी भी पुस्तक से ही प्राप्त होती है, यानी हमारी सभ्यता क्या रही कौन कौन सी सभ्यताएँ आई, है ना? इन सब की जानकारी भी हमें पुस्तक से ही मिलती है। पुस्तक ही हमें प्राचीन काल से लेकर वर्तमान काल के विचारों से अवगत कराती हैं, यानी पुराने ज़माने में लोगों की क्या थिंकिंग थी, क्या चीज़ें होती थी और आज क्या थिंकिंग है, आज क्या चीज़ें हो रही हैं, ये सब चीज़ें हमें कौन बताती हैं, किताबें ही बताती हैं। इसके अलावा संसार, इसके अलावा पुस्तकें संसार के कई रहस्यों से प्राचित कराती हैं, यानी कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ हमारे देश की बातें होंगी, आपको अलग अलग जगहों से पूरे विश्व की जो भी कहानियाँ जो भी उनसे भी परिचित कराती हैं, उससे भी हमें रूबरू करवाती हैं। कोई भी व्यक्ति एक सीमा तक ही पुस्तकें खरीद सकता है, यानी ऐसा नहीं है कि हम लोग अब बहुत ज़्यादा भरमार किताबें खरीद लें, क्योंकि भाई ज़ाहिर सी बात है वो पैसों में आती हैं, है ना? तो इतने पैसे तो नहीं है कि हम सारी किताबें एक बार पढ़ने के लिए ख़रीद लें। सभी प्रकाशित पुस्तकें खरीदना सबके बस की बात नहीं है, और ये बात भी बिल्कुल ठीक है, क्योंकि कुछ पुस्तकें इतनी ज़्यादा कॉस्टली होती हैं, इतनी ज़्यादा महँगी होती है कि वो हम आप नहीं खरीद सकते, हमें इतनी पॉकेट मनी नहीं मिलती है कि हम इतनी महँगी महँगी किताबें खरीद लें। इसीलिए पुस्तकालयों की स्थापना की गई और इसीलिए लाइब्रेरी को बनाया गया कि आप अपनी पसंद की पुस्तक जाएँ, पढ़ें और वहीं वापस करके आ जाएँ। आप कुछ दिन के लिए अपने पास इशू भी करा के रख सकते हैं और उसके बाद वापस कर सकते हैं जब आप पढ़ चुके हैं, क्योंकि बहुत सारे किस्से कहानियों की बुकें ऐसी होती हैं जो हम सिर्फ वन टाइम पढ़ते हैं, है ना? तो अब वन टाइम पढ़ने के लिए हम इतने पैसे नहीं खर्च करना चाहते हैं, ठीक है? तो बोलते हैं पुस्तकालयों का अर्थ है पुस्तकों का घर। पुस्तकालय का असली अर्थ क्या है? पुस्तकों का घर, ठीक है। यहाँ हर विषय की पुस्तकें उपलब्ध होती हैं, इनमें विदेशी पुस्तकें भी शामिल होती हैं। विद्यालय की तरह पुस्तकालय भी ज्ञान का मंदिर है, ठीक है। जिस तरह से आपका विद्यालय आपके लिए ज्ञान का मंदिर है, उसी तरह से बाकी पुस्तकें भी, जो पुस्तकालय यानी लाइब्रेरी है, वो भी हमारे लिए ज्ञान का मंदिर है। पुस्तकालय कई प्रकार के होते हैं। इनमें पहले पुस्तकालय वे हैं जो स्कूल, कॉलेज तथा विश्वविद्यालयों के होते हैं, यानी कि पुस्तकालय भी अलग अलग टाइप के होते हैं। जैसे सबसे पहले वो पुस्तकालय जो आपकी स्कूल, कॉलेज और विश्वविद्यालयों में लाइब्रेरीज होती है, है ना, स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ की जो लाइब्रेरीज होती है। और दूसरे पुस्तकालय जो है दूसरे प्रकार के निजी पुस्तकालय होते हैं, है ना, जो मैं जैसे कोई लाइब्रेरी बना लूँ आप लोगों के लिए, है ना, प्राइवेट लाइब्रेरीज भी होती हैं, आप लोग ने देखी होंगी। ज्ञान प्राप्ति के इच्छुक व्यक्ति अपने अपने कार्यालयों से या घरों में पुस्तकालय बनाकर अपना तथा अपने परिचित का ज्ञान वृद्ध करते हैं। अच्छा, इसके अलावा ये भी होता है कि हम अपना पर्सनल भी बना लेते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने ही अपने स्टडी रूम को अपनी लाइब्रेरी बना ली, वहाँ पे भी बहुत सारी बुक्स रख ली, जिससे ये है कि मैं, मेरे फैमिली मेम्बर्स या मेरे रिलेटिव्स या मेरे स्टूडेंट्स आके यहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है।
तीसरे प्रकार के पुस्तकालय राजकीय पुस्तकालय होते हैं। इनकी संरचना सरकार द्वारा की जाती है, जैसे कि दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी, है ना, ये सारी। इन पुस्तकों का लाभ सभी लोग उठा सकते हैं, जैसे उर्दू एकेडमी भी जो है आपकी, या साहित्य अकेडमी, ये सब भी, इनमें भी लाइब्रेरीज हैं जहाँ पे आप अलग अलग बुक्स पढ़ सकते हैं। जैसे उर्दू अकेडमी में तो खैर आपको उर्दू की ही बुक्स मिलेंगी लेकिन आप साहित्य अकेडमी है, हिंदी साहित्य अकेडमी है, वहाँ पर आपको हिंदी की बुक्स मिल जाएँगी, ऐसी संस्कृत की साहित्य अकेडमी है, ठीक है। इनके अतिरिक्त स्वयं सेवा संगठनों व सरकार द्वारा संचालित पुस्तक सेवाएँ चलाई जा रही हैं। ये बात भी बिल्कुल ठीक है, आपको ने देखा होगा आपकी वैन लाइब्रेरी जो है वो भी आती है। वो क्या है, वैन है, उस वैन के अंदर लाइब्रेरी है पीछे, तो वो अलग अलग जगहों पर आकर खड़ी होती है, वहाँ से आप ये सेवा ले सकते हैं। ये पुस्तकालय एक वाहन पर होता है, तो देखिए यही बात मैंने अभी आपको पहले ही बता दी है ना, किसी कार बस उस टाइप से होता है, उसमें जो है पूरा पुस्तकालय होता है। अब उम्मीद करती हूँ ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। पहला प्रश्न लिखा है, अपनी पसंद की किन्हीं पाँच पुस्तकों का विवरण नीचे लिखी सारणी में दीजिए। पाँच पुस्तकें यहाँ लिखना है, वन टू थ्री फोर, यहाँ उन पुस्तकों के नाम लिखने हैं, या उसके संपादक या लेखक है वो किसने लिखी है, ठीक है, फिर वो कहाँ से प्रकाशित हुई, उनको छाप मतलब कब और कैसे प्रकाशित हुई है, और उसके बाद मूल्य यानी उनकी कीमत क्या है। चलिए तो इससे देख लेते हैं हम लोग। देखिए बच्चों, जैसे पहले हम लिख सकते हैं किताब का नाम हो जाएगा भारत की खोज, लेखक कौन है, जवाहरलाल नेहरू, है ना। प्रकाशन कहाँ से हुई है, ये चौदह नवंबर को हुई उन्नीस सौ छियालीस में, और कीमत कितनी है, नाइन्टी टू रुपीज। इसी तरह से दूसरा हम लिख सकते हैं अकबर और बीरबल की कहानी जो है, इसके लेखक कौन है, इसके आप लिख सकते हैं, देखिए यहाँ बीरबल ही हो गया, इसे बीरबल कीजिएगा, ठीक है, ये लाभ में मात्रा नहीं है। इसके बाद इसके लेखक कौन है, मुनीषा है, ठीक है। मूल्य कितना है इसका, दो सौ ग्यारह रुपये है, और कब हुई थी, दो हजार जनवरी दो हजार सोलह में हुई थी, ठीक है। वैसे ही इससे पहले हो चुकी है, लेकिन क्या है कि ये अभी रिसेंट जो प्रकाशित हुई है ये उसकी बात है, ठीक। अब इस तरह से अल्फ लैला जो इसकी कीमत है वो कितनी है आपकी, एक हजार आठ सौ चौहत्तर रुपये है। ये 2010 में दोबारा से प्रकाशित हुई थी, और ये कोई इसके जो लेखक है वो कोई उर्दू लेखक है जिनका नाम एग्जैक्टली नहीं मालूम है, ठीक है। इसके बाद बाल राम कथा की बात करें तो इसके लेखक जो है, इसको जो प्रकाशित किया गया है वो आपके एनसीईआरटी की तरफ से किया गया है, और इसकी जो कीमत है वो अड़सठ रुपये है, और प्रकाशन की तिथि जो है वो 2019 है, ठीक है। इसी तरह से ये लास्ट आपकी विक्रम बेताल की जो कहानियां है उसके कवि हैं सोमदेव, और इसकी कीमत जो है दो सौ चौरासी रुपये और 2009 में प्रकाशित हुई थी। तो इस तरह से टेबल आप अपनी पूरी फिल कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, अब आप अपने विद्यालय के पुस्तकालय से अपनी पसंद की किसी एक पुस्तक को अपने नाम से जारी कराइए, क्योंकि जो स्कूल लाइब्रेरी होती है वहाँ पे आपको अपने नाम से बुक्स लेनी होती है ना, तथा पढ़ने के बाद उस पुस्तक की विशेषताओं पर अपने साथियों के साथ चर्चा कीजिए। तो ये काम आप लोग खुद ही करेंगे।
ठीक है कि भाई आप पुस्तकालय जाएँगे, अपने लाइब्रेरी जाएँगे स्कूल की और वहाँ जाके अच्छी सी बुक निकालेंगे, उसे पढ़ेंगे और उसके बाद फिर डिस्कशन करेंगे। इसमें कुछ लिखना नहीं है, ठीक है? सिर्फ़ आपको डिस्कस करना है वो बुक आपको कैसी लगी, उसमें कौन कौन से कैरेक्टर थे, वो बुक कितने की थी, है ना? आपको उसे पढ़ने में कितना समय लगा हम्म, या आपने जब उसे पढ़ा तो उसमें कौन सी कहानी या कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी आपको, ठीक है? तो ये सब डिस्कशन आप लोग कर लेंगे। लास्ट क्वेश्चन यहाँ लिखा है, पुस्तकें मनुष्य के सच्चे मित्र होती हैं। इस विषय पर दस वाक्यों में अपने विचार को लिखिए, यानी कम से कम आपको आठ दस लाइंस लिखनी है, दस वाक्य लिखने हैं, ठीक है? तो मैं आपको कुछ पैराग्राफ टाइप में दिखा देती हूँ, आप उससे कर लेंगे। चलिए तो इसका आंसर देख लेते हैं।
तो देखिए, यहाँ पे मैंने कुल आठ पॉइंट्स आपको लिखवाए हैं। लिखा है, पुस्तक हमारे सच्चे दोस्त हैं और हमारे सच्चा मार्गदर्शन करते हैं। तो ये दो पॉइंट आप बना देंगे कि हमारे सच्चे दोस्त हैं और हमारा मार्गदर्शक करते हैं, ठीक है? इसके बाद क्या लिखा है, पुस्तक ज्ञान का भंडार होते हैं, है ना? ये दूसरा, तीसरा पॉइंट भी हो जाएगा आपका। इसके साथ आप यहाँ पे लिख सकते हैं, इनके साथ अपने जीवन में कई परिवर्तन ला सकते हैं। जैसे जैसे आप बुक्स पढ़ेंगे, आपको नई नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी, है ना? इससे आपके जीवन में परिवर्तन आएगा। इसके बाद लिख सकते हैं, पुस्तकें आपको हंसा सकती हैं तो कुछ भी अपनी रोचक कहानियों के साथ आपको रुला भी सकती हैं, है ना? तो क्या है, जहाँ आपको वो हंसाती हैं कभी कभार ऐसी कहानियाँ भी आ जाती हैं जिसमें आप इमोशनल हो जाते हैं, है ना? इसी तरह से यहाँ पे बाकी पॉइंट्स भी लिखे हुए हैं, आप इन्हें देख लेंगे, कर लेंगे। कुल मिला के बात इतनी है कि पुस्तकें हमारी सबसे अच्छी दोस्त है जो हमें हमेशा देती हैं, कभी हमसे बदले में कुछ मांगती नहीं है, ठीक है? कर लेंगे। चलिए तो अच्छी वीडियो को हम यही खत्म करते हैं। अच्छी worksheet में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.